Welcome to maths class बच्चों। हमारा Maths में सब्ट्रैक्शन का चैप्टर चल रहा था ना, हमने इसमें बेसिक सब्ट्रैक्शन की थी। आज हम उसे अपना अगला पार्ट करेंगे, how to borrow in subtraction. Borrow का मतलब होता है जब आप किसी से कुछ लेते हो। जैसे अगर आपके पास पेंसिल नहीं होती तो आप किसी से ले लेते हो ना। हम ऐसे ही सब्ट्रैक्शन में भी जब हमारे पास कम डिजिट होती है तो हम अपने साथ वाले डिजिट से कुछ ले लेते हैं। ठीक है, आज हम यही एक्सप्लेन करेंगे, सारा यही समझेंगे। हमारे सब्ट्रैक्शन के बेटा तीन बेसिक रूल होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? More on top, no need to stop, कि अगर ऊपर वाली डिजिट बड़ी है तो आपको रुकने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल सब्ट्रैक्ट कीजिए। More on the floor, go next door and get ten more, कि अगर आपके पास ऊपर वाली डिजिट छोटी है तो आप अपने नेक्स्ट वाले डिजिट से टेन बोरो कर लीजिए। And numbers the same, zero is the game. और अगर ऊपर और नीचे दोनों साइड सेम नंबर्स होंगे तो क्या आंसर आता है उसका? ज़ीरो, क्योंकि सेम नंबर में अगर उनको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर ज़ीरो आता है। ठीक है, आपको जस्ट ये तीन रूल्स याद करने हैं और इन तीन रूल से ही पूरी सब्ट्रैक्शन होती है। ठीक है बच्चा, कि जब ऊपर बड़ा होगा तो सिंपल सब्ट्रैक्ट करना है, ऊपर छोटा होगा तो टेन बोरो कर लेने हैं, और अगर दोनों जगह सेम होगा तो आंसर ज़ीरो आएगा। ठीक है, अब हम इसके जो आगे सम्स हमें दे रखे हैं अपने बुक का चैप्टर शुरू करते हैं बेटा, सब्ट्रैक्शन विद बोरोइंग का। इसमें है this is story about Ram, Shyam and their mother. Ram, one day Ram had to pay more ten coins than he had. उसको जितने उसके पास हैं उससे ज़्यादा कॉइन्स उसको पे करने थे। तो उसने क्या किया, जैसे आपके पास जितने पैसे हैं कम थे ना, तो उसने क्या बोला मम्मा को अपनी, what can I do now, कि अब मैं क्या करूं। उसकी मम्मी ने कहा you can borrow ten from Shyam, कि तुम शाम से टेन कॉइन्स और ले लो, but I have only ones. But उसने बोला कि मेरे पास तो सिर्फ वंस ही हैं। फिर उसकी मम्मा ने बोला think how many ones are there in tens, कि सोचो टेंस के अंदर वंस कितने होते हैं। उसने कहा oh yes I would get ten extra now Shyam, may I borrow from you, कि हाँ मेरे को टेन एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। उसने श्याम से पूछा कि क्या मैं ले सकता हूँ। श्याम ने बोला yes my brother but only one ten at a time, कि हाँ जी आप ले सकते हो पर एक बार में सिर्फ टेन ही। मतलब कि जब हम सब्ट्रैक्ट करने के लिए बोरो करते हैं ना तो हम सिर्फ टेन ही ले सकते हैं, टेन से ज़्यादा कभी नहीं ले सकते। अभी हम ये पेज करेंगे बेटा, इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखो आप ज़रा, टू माइनस सिक्स, टू में से सिक्स नहीं हो सकते ना लेस, तो इसमें से हमने टेन उधर से बोरो किए थे, यहाँ पे ट्वेल्व हो गया था, ट्वेल्व में से फिर सिक्स लेस किए तो क्या बने सिक्स, और उधर फाइव थे तो फाइव में से थ्री करके टू। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है फाइव माइनस सेवन, फाइव में से सेवन लेस हो सकते हैं, नहीं हो सकते ना, ऊपर क्या है छोटी डिजिट है, तो हम क्या करेंगे मैंने भी बताया ना आपको कि जब डिजिट ऊपर छोटी होती है तो हम अपने उसके साथ वाले डिजिट से borrow कर लेते हैं। और कितने borrow करोगे? टेन। हम टेन का जस्ट वन लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है? हमने वन borrow कर लिया। जब हमने वन borrow किया तो थ्री थे वहाँ पे, अब कितने रह जाएँगे वहाँ पे? टू। और यहाँ पे कितने हो जाएँगे? हमने टेन borrow किए थे ना, टेन का वन लिखा था और फाइव हमारे पास पहले से ही थे, यहाँ हो गए फिफ्टीन। तो फिफ्टीन में से अब आप सेवन कट कीजिए, काउंट करो और या लाइन्स लगा के जैसे आपको इजी लगता है कितना आएगा एट। और टू में से जब ज़ीरो कट होगी तो टू, क्योंकि ज़ीरो की कोई वैल्यू ही नहीं होती है जब नीचे होता है। नेक्स्ट थ्री माइनस फोर नहीं हो सकता, हमने वन उधर से borrow किया तो कितने हो गए, वहाँ पे रह गए फोर और इधर वन borrow कर लिया। यहाँ पे थ्री था तो कितने बन गए थर्टीन, थर्टीन माइनस फोर कितने होते हैं नाइन। और फोर माइनस टू, फोर में से जब आप टू कट करोगे तो टू। ऐसे ही फाइव माइनस वन, फाइव में से वन नहीं हो सकते ना कट, तो क्या करेंगे वन borrow कर लेंगे उधर से। जब वन borrow किया तो फाइव की जगह कितने रह जाएँगे हमारे फोर, क्योंकि एक नंबर कम हो जाएगा हमारा। जब एक नंबर कम हो गया, इधर कितने बन गए वन हमने borrow लिया है, वन पहले से ही था तो eleven, eleven minus five, eleven में से फाइव कट करोगे सिक्स और फोर में से वन कट करोगे तो थ्री, ठीक है। आ गई ये समझ। अब इनके नीचे वाले क्वेश्चंस देखते हैं। इसे नीचे वाले क्वेश्चंस कौन से हैं? फोर माइनस सेवन, एक हमेशा हम जो लेस करते हैं वो वन से ही करते हैं, वही फोर छोटा है, हम वन borrow कर लेंगे उधर से, उधर से वन borrow किया तो थ्री पे भी वन कम हो जाएँगे ना। यहाँ पे कितने रह गए टू और इधर कितने हो गए फोर्टीन। अब फोर्टीन में से सेवन को कट करोगे तो कितना आएगा सेवन, ठीक है, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, और टू में से टू कट करोगे, अब मैंने आपको थर्ड रूल बताया था ना कि सेम होंगे तो zero. Next five minus one nine नहीं हो सकता, वन borrow किया उधर से, जब वन आपने borrow किया तो वहाँ फोर की जगह कितने रह गए थ्री और इधर कितने हो गए फिफ्टीन। अब फिफ्टीन माइनस नाइन, फिफ्टीन में से आप नाइन कट करोगे तो सिक्स और उधर थ्री में से टू कट करोगे तो वन, ठीक है। ऐसे ही इधर फाइव माइनस एट नहीं हो सकते क्योंकि ऊपर छोटा है, वन borrow किया, उधर नाइन की जगह कितना हो जाएगा, वन कट करेंगे तो एट और यहाँ पे कितना बन जाएगा फिफ्टीन। अभी पीछे से ही है ना। अब फिफ्टीन में से एट लेस करने हैं, हमने पहले नाइन किए थे, अब एट लेस करेंगे तो कितना आएगा सेवन, और एट में से फोर लेस करो जरा, एट फिंगर्स करके फोर डाउन कर दो, फोर, ठीक है। नेक्स्ट इसमें भी सेम ही है बेटा, फाइव माइनस एट अभी किया हमने, फाइव में से नहीं हो सकता, वन हमने borrow कर लिया, उधर वन ही है टेंस की जगह, जब आप वन में से वन कट करोगे तो यहाँ पे क्या रह जाएगा, ज़ीरो, और इधर कितने बन जाएंगे वंस में, फिफ्टीन। अब फिफ्टीन में से एट हमने पहले कट किए थे, कितने आया था, सेवन, और ज़ीरो में से ज़ीरो कट तो कुछ भी नहीं, ज़ीरो ही, ठीक है। तो ये समझ आया ना हमने कैसे किया है ये सारा सम्स। हम एक तो ये देखना है आपने हमेशा, हम जैसे टेंस में से borrow करते हैं ना तो इस साइड टेन आता है, हम टेन का जस्ट वन लगाते हैं, दूसरी डिजिट जो होती है वो वही वाली लगाते हैं जो वंस की साइड होती है। ये बेटा इससे अगले सम है ये, और इसके नीचे वाले और हैं, ये आप खुद ट्राई करना, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना है कि जब भी सब्ट्रैक्ट करना है तो वंस की साइड से करना है, पीछे वाली साइड से करना है, टेंस की साइड से कभी नहीं करते हैं, हमेशा वंस की साइड से ही करते हैं, ठीक है। और, और अगर आपको कुछ समझना आए तो आप कभी भी पूछ सकते हो, ठीक है। बस आप ट्राई करना करने की कि आपको सही हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, और जितने होते हैं आप उतने ही सम करना, ठीक है बेटा। तब तक बाय बाय बच्चों।